मुंबई वापस लॉट ते ही नील बाइट को देख रो पड़ी आश्वरय शर्मा पती को कस्त के ऐसे लगाया गले खत्रों के खिलारी 13 की शूटिंग कम्प्लीट हो चुकी है शो से जुड़े सभी कंटेस्टेंस अपने घर की ओर रबाना भी हो चुके है पड़ी में से एक है अश्वरय शर्मा जब केप टाउन से शो की शूटिंग कम्प्लीट करने के बाद आक्टरस वापस मुंबई लॉटी तो वो काफी ज्यादा एमोशनल हो गई ऐसा इसले क्योंकि एरबोर्ट पर उनका वेलकम सीरियल गुम है किसी के प्यार में के आक्टर और उनके पती नीलबाइट करते हुए नज़र आए अपने पती को काफी टाइम के बाद आमने सामने देग आक्टरस करने लगा कर उन्हें रोने भी लगी इससे जड़ा वीडियो अप सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल भी हो रहा है दरसल जो वीडियो नीलबाइट और एश्वर्य शर्मा से जड़ा सामने आया है उसे देखने के बाद फान्स भी काफी ज्यादा इमोशनल हो चुके है वीडियो में देखने को मिला कि नीलबाइट और उनकी वाइफ एश्वर्य शर्मा के साथ बुके लेकर पहुचे वीडियो में आट्रेस अपने पती को गले लगाए हुए दिखाई दे रही है है अपने प्यार सर्फिर से मुलाकात करने के खुशी में नीलबाइट के फेस पर साफ़ तौर पर देखने को मिली एश्वर्य शर्मा और नील भाइट के इस वीडियो पर फान्स कई तरह के कॉमेंट करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं आपको बताते कि एश्वर्य शर्मा का नाम खत्रों के किलाडी 13 के फाइनल में होने की बाद भी काफे जोरो शोरों से चल रही है वर आपका एश्वर्य शर्मा और नीरभाइट के इस प्यारे से वीडियो पर क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें